क्या बालों के लेकर के आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं? आप भी बहुत ज़्यादा बालों का झड़ने से बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में होते हो या बाल आपके वक्त से पहले सफ़ेद हो चुके हैं, बालों का झड़ने से एकदम से आपके बाल टकले जैसे हो चुके हैं, एकदम से बिल्कुल भी आपके सर पे बाल नहीं है। क्या आप भी इस परेशानियों से दो चार हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं? तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा राहतफुल हो सकती है, आपके लिए बहुत यूज़फुल हो सकती है, क्योंकि आज की वीडियो में जो गुडनेस हमने जो आ, किया है, आज जो आज की जो होम रेमेडी रेमेडी जो है वो आपके बालों को काफ़ी अच्छा ग्रोथ दे सकती है, बालों का झड़ना टूटना एक दिन में रोक सकती है, बालों को सफ़ेद भी जैसे कि सफ़ेद बालों को काला कर सकती है और बालों पर जो जैसे कि जो बाल निकल चुके हैं उसे भी वो जैसे कि नए बाल उगाने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। बालों में एक अलग सी शाइनिंग, बालों में अलग सी एक चमक ला सकती है। तो आप भी बहुत सारे बाल जैसे कि झड़ते हैं, जब भी आप कंघी करते हो तो कंघी जैसे कि कंघी में बाल इतने ज़्यादा आ जाते हैं जैसे कि हाथों में ले करके आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो। बालों को देख करके आपको जो कलेजा ना मुंह को आ जाती है, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो कि बाल ऐसे झड़ते झड़ते हमारे कहीं जैसे कि बाल पूरे ना उतर जाए, गंजे ना हो जाए। तो इस तरह से अगर गंजेपन की शिकायत से आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आप भी जब कंघी करते हो तो बहुत ज़्यादा गुच्छे जैसे कि बन करके आपके बाल बहुत ज़्यादा खिंच जाते हैं, निकल जाते हैं। ऐसे में जब आप परेशान होते हो तो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में आ जाते हो। गलत खान पान की वजह से ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि आजकल की खाद्य पदार्थों को खाने से ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है। ये सबको फेस करना पड़ता है, क्योंकि खान पान के जो प्रॉब्लम है ना ये हर कोई के पास है, क्योंकि हर कोई जैसे कि अपने खेत का नहीं खाता है, सबको अपने जैसे कि पेड़ खरीदे हुए खाया जाता है, जिसके कारण बाल ख़राब हो जाते हैं। लेकिन आप भी अगर इस चीज़ को, आज की रेमेडी को अपना लोगे तो बालों की बहुत ज़्यादा लंबाई बढ़ जाएगी। बालों की लंबाई ही नहीं बढ़ेगी बल्कि आपके बालों में एक अलग सी चमक, अलग सी शाइनिंग, अलग सी खूबसूरती आ जाएगी। बालों का झड़ना रुक जाएगा, बालों का टूटना रुक जाएगा, गंजेपन की शिकायत ख़त्म हो जाएगी और बाल बहुत मोटा हो जाएगा। तो इस तरह की रेमेडी को आज आपको यूज़ करना चाहिए और इस रेमेडी को यूज़ करने के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, जिसे यूज़ करके आप अपने बालों को काफ़ी अच्छे लेंथ कर सकते हो और बालों में एक अच्छी सी चमक ला सकते हो, स्केल की मजबूती ला सकते हो। तो इन सारे जैसे कि अगर बहुत सारे बालों की प्रॉब्लम से परेशान हो तो आज की वीडियो को देख करके आप अपने बालों के लिए आज की रेमेडी आप ज़रूर यूज़ करना और एक बार ट्राई ज़रूर करना, जैसे कि एक महीना तक लगभग इसे ट्राई करना और ट्राई करने के बाद आपको ज़रूर इसके रिज़ल्ट अच्छी मिलेगी। इस रेमेडी को हफ्ते में दो से तीन बार लगभग यूज़ कर लेना, जिससे कि अगर आपने यूज़ किया तो यकीन मानिए आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे।
बाल झड़ना बंद हो जाएगा और टूटना भी बंद हो जाएगा। तो अच्छी एक चमक लाने के लिए, बालों की लंबाई लाने के लिए, शाइनिंग लाने के लिए आपको आज की रेमेडी बहुत जैसे कि अच्छी तरह से यूज़ करना चाहिए। और जैसे ही इस बालों में जैसे चमक आएगी, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, तो आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि आ, कोई भी रेमेडी को जब तक आप जैसे कि यकीन और एतबार से नहीं करोगे तो आपको रिज़ल्ट बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। तो इस तरह से इस रेमेडी को पाने, जैसे कि इस तरह से लंबे बाल पाने के लिए, बालों की अच्छी लेंथ पाने के लिए आज की रेमेडी आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और अपनी जैसे कि रेमेडी को बहुत ही जैसे कि एकदम कहा जाता है ना कि बहुत रेगुलरली तरीके से आपको यूज़ करना चाहिए। तो बाल को जैसे कि अगर आप अच्छा बनाना चाहते हो, बालों को एक अच्छा लेंथ देना चाहते हो, बालों की सारी प्रॉब्लम को जैसे ख़त्म करना चाहते हो, जब भी आप बाल को खोलो तो देखने वाला दिखता रह जाए। तो चलिए इस आसान सी मेथड को हम बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं ये कहूँगी, रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिया है दही। चूँकि आप जानते हो कि दही जो होता है ना, ये बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दही हमारे बालों में एक अलग सी शाइनिंग लाता है, बालों को जैसे कि बहुत ही अच्छी ग्रोथ देता है। हफ्ते में एक एक दो बार जैसे कि आप कोई भी रेमेडी में आप दही को यूज़ करके अपने बालों में ज़रूर लगाना, क्योंकि दही हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, जिसे यूज़ कर करके हम अपने बालों को भी बहुत ही अच्छी ग्रोथ दे सकते हैं, ख़ास करके बालों में एक अच्छी चमक ला सकते हैं, शाइनिंग ला सकते हैं। तो इस तरह से दही हमारे जैसे कि बाल के बालों के हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसे बहुत ज़्यादा गुडनेस आता होता है, जिसे कि यूज़ कर करके हम बालों के लिए काफ़ी अच्छे जैसे कि तो इस तरह से हमने दो तीन चम्मच दही ले लिया है। चूँकि जानते हो कि दही में protein, calcium, vitamin A, B five और डी के साथ साथ यह पोटेशियम का भी बहुत अच्छा स्रोत होता है, जो बालों पर अच्छी चमक देने में दही कंडीशनर का भी असर दिखाता है। साथ ही साथ यह बालों को झड़ने से रोकता है, बालों बहुत ही असरदार होता है। दही में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जो बालों के लिए बहुत अच्छा साबित होता है। साथ ही साथ बालों के डैंड्रफ, खुजली और जैसे कि इस इसमें बहुत सारी जैसी गुण होती है जो खुजली को सफाया करती है। दही में कई तरह की फैटी एसिड होती है जो बालों को हेल्दी और मुलायम बनाता है। फ्रीज बालों को भी ये फ्री बनाने में असर दिखाता है। अगला जो इंग्रेडिएंट्स इसमें लेंगे फ्रेंड्स, वो लेंगे प्याज का रस। चूँकि प्याज को आपको क्या करना, ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर लेना है और इस तरह से इसमें डाल देना है। दो तीन चम्मच ये भी ले लेंगे। चूँकि प्याज में सल्फर की मात्रा अधिक होता है, इससे न केवल बालों को बालों में होने वाली जैसे कि रूसी की समस्या को ही छुटकारा मिलता है, साथ ही साथ बालों में बालों के जो रूट्स ना रूट्स को मजबूती भी प्रदान करता है। इसे रेगुलर बालों में यूज़ करने से ब्लड सर्कुलेशन नियमित रूप से हो, जैसे कि अच्छा होता है। बालों में कई बार बार होने वाले जो bacterial infection hair fall hair growth को जो कम कर देता है, साथ ही बालों को रूखापन भी बढ़ने लगता है। इस तरह प्याज के बालों को बालों में लगाने से इसका कोलेजन का स्तर बढ़ने लगता है और हेल्दी जैसे कि हेल्दी स्किन सेल्स और हेयर ग्रोथ को भी ये मदद मिलती है। समय से पहले सफ़ेद होने बालों को भी रोकने की प्याज में बहुत ज़्यादा क्षमता होता है। अगला जो इंग्रेडिएंट्स फ्रेंड्स इसमें लेंगे वो है, आप देख सकते हो, एलोवेरा जेल। एलोवेरा जैसे कि हमें घर वाला ही एलोवेरा लेना है, हमें मार्केट वाली एलोवेरा बिल्कुल भी नहीं लेनी है। घर पे बनाई हुई जो हमारी जो प्लांट की जो एलोवेरा होती है उसे ही लेना है। और इस तरह से क्या करना है, जैसे कि इसे लेकर के अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सेहत के साथ साथ एलोवेरा बालों के लिए जो है ना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। त्वचा और सेहत के साथ साथ यह बालों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। एलोवेरा में antioxidant, anti inflammatory and moisturising गुण पाए जाते हैं। एलोवेरा में बालों एलोवेरा से बालों में चमक आता है, साथ ही साथ ये बालों को मुलायम करता है, स्केल्स को हेल्दी बनाता है। एलोवेरा में vitamin vitamin A, C, E, B twenty and choline होती है। जैसे कि इसमें बहुत सारे गुण पाए जाते हैं, कॉपर एंड जिंक भी होते हैं। इसके साथ ही और भी इसे बहुत ज़्यादा गुण होते हैं। तो इस तरह से फ्रीजी बालों को भी ये बहुत जल्दी ठीक करता है, बालों का झड़ना टूटना बंद करता है, डैंड्रफ की समस्या को भी ख़त्म करता है, साथ साथ बालों को शाइनिंग स्मूथ भी बनाता है, बालों में अच्छी ग्रोथ लाता है, बालों में एक कंडीशनिंग का भी काम करता है। सच बताएं तो इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं जो हमें यूज़ करने से पता चलेगा। तो इस तरह सारे चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अगला जो इंग्रेडिएंट्स इसमें जो फ्रेंड डालेंगे ना वो है आप वो है आंवला। आंवला का गुण आपसे क्या कहें, आंवला किसी वरदान से कम नहीं समझे। यह बाल को जड़ से काला करता है और मजबूत करता है, hairfall की प्रॉब्लम को जैसे कि रोकता है, डैंड्रफ की समस्या को दूर करता है। यह हमारे स्केल को हेल्दी रखता है, साथ ही साथ यह हमारे बालों को सिल्की शाइनिंग स्मूथ बनाता है। इसका सेवन आपको किसी न किसी रूप में ज़रूर करना चाहिए, यह बहुत हेल्पफुल होता है दोस्तों। यह जितना खाने में फ़ायदेमंद होता है उतना यह लगाने में भी बहुत ज़्यादा होता है। इसमें कोई ना कोई तरीके से आपको आंवला का सेवन ज़रूर करना चाहिए। यह हमारे बालों को जैसे कि बहुत ज़्यादा फ़र्क पता चलता है, इस बालों को मजबूती लाता है, जिसके कारण हमारे बाल झड़ना रुक जाता है और जब बालों का झड़ना रुक जाता है तो अच्छी ग्रोथ भी होता है। इस तरह सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। चूँकि आप देख सकते हो सारे चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब ये हमारी जो हेयर मास्क बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और इस मास्क को हम क्या करेंगे, अपने बालों में अप्लाई करेंगे। काफ़ी अच्छे तरीके से इसे अप्लाई करेंगे और क्या करेंगे, हर एक जैसे मेहंदी लगाते हो वैसे आपको मेहंदी की तरह इसे लगा लेना है। और लगाने के बाद फ्रेंड्स आपको जैसे कि किसी चीज़ से कवर कर देना है। हफ्ते में दो से तीन बार इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ कर लेना और अच्छी तरह से इसे जैसे मेहंदी लगाते हो ना वैसे लगा करके आपको किसी थैले से या प्लास्टिक या किसी चीज़ से कवर कर लेना है, या कोई जैसे कि गन जैसे कि पुराने कपड़े से, कॉटन कपड़े से, दुपट्टे से इसे बांध लेना और बांधने के बाद इसे बहुत ही अच्छी तरीके से यूज़ करना।
आधे घंटे लगभग इसे अपने बालों में लगाए रखना और उसके बाद से आपको जब ऐसा लगे कि जैसे कुछ ड्राई हो रहा है, इसकी गुडनेस जैसे कि एलोवेरा है तो एलोवेरा को ज़्यादा देर आप बालों में नहीं लगाना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ठंडों ठंड का असर होता है और दही का भी, तो इसलिए कुछ देर लगाना, आधे घंटे तक लगाने के बाद या एक घंटे लगाने के बाद उसके बाद बालों को धो लेना। अगर आप शैम्पू करना चाहो तो शैम्पू कर सकते हो, लेकिन अगर आप ना करना चाहो तो चूँकि इससे थोड़ा सा स्मेल आता है इसलिए शैम्पू कर लेना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लेना।